हेलो दोस्तों, नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, रोज की तरह आज भी हम आपके लिए लेकर आए हैं 20 जुलाई की करंट अफेयर लेकर। 20 जुलाई की करंट लेकर आए हैं साथियों, और करंट हम सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, महत्वपूर्ण होती है भावी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी और हमारे नॉलेज के लिए भी। तो साथियों, करंट की शुरुआत करें इससे पहले आज के सुविचार की बात कर लेते हैं। आज का सुविचार है दोस्तों, आज का सुविचार है अपना कुछ बनो से रिलेटेड। कुछ बनो, देर से ही सही पर कुछ बनो, क्योंकि वक्त के साथ लोग यहाँ खैरियत नहीं हैसियत पूछते हैं। कुछ बनो, भले देर से ही सही पर कुछ बनो, क्योंकि वक्त के साथ लोग खैरियत नहीं हैसियत पूछते हैं। तो साथियों, उम्मीद है कि आप अपने इस सुविचार को समझने के बाद अपने गोल पर फोकस करेंगे। तो साथियों, आगे बढ़ते हैं अपनी करंट अफेयर को लेकर। 20 जुलाई की जो पहली करंट है साथियों अपनी वो है अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस। तो अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस जो है वो हर साल है वो 20 जुलाई को मनाया जाता है। और शतरंज एक रणनीतिक खेल है जो चौंसठ वर्गाकार चेक बोर्ड का उपयोग करके दो व्यक्तियों के बीच खेला जाता है और जो व्यक्ति दूसरे के राजा को मात दे देता है उसे विजेता माना जाता है। अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ एफ I D E की स्थापना इसी दिन 1924 में हुई थी और 12 दिसंबर 2019 को महासभा ने 20 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस के रूप में घोषित किया। भारत पांचवा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडारण का धारक बन चुका है। भारत, चीन, जापान, स्विट्जरलैंड और रूस के बाद दुनिया में पांचवा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार धारक के रूप में उभरा है। 25 जून 2021 को देश का विदेशी मुद्रा भंडार करीब 609 अरब डॉलर था और देश के विदेशी मुद्रा भंडार की स्थिति है वो 18 महीने से अधिक के आयात कवर के मामले में अच्छी है और अप्रत्याशित बाहरी झटकों को झेलने की शक्ति प्रदान करती है। मोहन बागान की बात करें तो मोहन बागान रत्न से सम्मानित होंगे शिवाजी, ठीक है। तो शिवाजी वो मोहन बागान रत्न से सम्मानित होने वाले हैं। भारत के पूर्व गोलकीपर शिवाजी बनर्जी को मरणोपरांत मोहन बागान रत्न से सम्मानित किया जाएगा। ये मर चुके हैं दोस्तों। साथ ही बात करें फिजी के स्ट्राइकर रॉय कृष्णा को भी 2020 और 21 के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के रूप में चुना गया है और अभिमन्यु ईश्वरन को सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर चुना गया है, जबकि राष्ट्रीय चैंपियनशिप में 100 मीटर बाधा दौड़ और ऊंची कूद स्पर्धाओं में जीत हासिल करने वाली बिंदिशा, ठीक है, बिदिशा कुंडू को सर्वश्रेष्ठ एथलीट के रूप में नामित किया है।
बात करते हैं मुख्तार अब्बास की, तो राज्यसभा में सदन के उपनेता रहे हैं ये। केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी को राज्यसभा में सदन का उपनेता नियुक्त किया गया है और नकवी केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल का स्थान लेंगे, जिन्होंने अब राज्यसभा में सदन के नेता के रूप में पदभार संभाला। नकवी 2016 में राज्यसभा के लिए चुने गए थे। 2014 में उन्हें संसदीय मामलों और अल्पसंख्यक मामलों का राज्य मंत्री बनाया गया। अंतरिक्ष अन्वेषण दिवस 20 जुलाई की बात करें तो हर साल 20 जून को मनाते हैं। और नासा का अपोलो, ठीक है, नासा का अपोलो कार्यक्रम अपोलो 11 पांचवा मानव युक्त मिशन था जो 16 जून को फ्लोरिडा से शुरू किया गया और 26 जुलाई उन्नीस सौ उनसत्तर को पृथ्वी पृथ्वी लौट आया था, ठीक है। साथ ही ये दिवस है वो 20 जुलाई को उनके द्वारा चंद्रमा पर कदम रखने को चिन्हित करता है। उन्नीस सौ चौरासी में संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति रोनाल्ड रीगन द्वारा इस दिन को आधिकारिक तौर पर छुट्टी के रूप में घोषित किया गया था। काराकोरम की बात करें तो कारगिल श्रद्धांजलि रैली हुई रवाना। फायर एंड फ्यूरी कोर के general officer commanding lieutenant general P G K Menon ने जुलाई 2021 में लेह में काराकोरम से कारगिल श्रद्धांजलि रैली को हरी झंडी दिखाई है। और 1971 की युद्ध विजय की पचासवीं वर्षगांठ और कारगिल विजय दिवस की बाईसवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में फायर एंड फ्यूरी कोर कई कार्यक्रमों का आयोजन कर रहा है। और बाइक रैली लेह से लोदत दौलत बेग ओल्डी डीबीओ से द्रास तक 1000 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। वनिता नारायण नारायणन की बात करें तो एच सी एल टेक ने वनिता नारायण को किया है निदेशक नियुक्त। तो H C L technology limited ने वनिता नारायण को उन्नीस जुलाई 2021 से प्रभावी अपने बोर्ड में एक अतिरिक्त निदेशक के रूप में नियुक्त किया है और नारायण है वो एक स्वतंत्र निदेशक के रूप में पद संभालेगी। और नारायण के शामिल होने पर कंपनी के बॉर्डर में बोर्ड में चार महिला निदेशक शामिल होगी, जो उद्योग में सर्वोच्च में से एक है। 2020 में नारायण आईबीएम में तीन दशक के लंबे करियर के बाद सेवानिवृत्त हुई थी। आरएसएस की बात करते हैं तो आरएसएस पर पुस्तक का चीनी में अनुवाद हो चुका है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक आरएसएस पर भाजपा नेता सुधांशु मित्तल की पुस्तक का अब चीनी भाषा में अनुवाद किया गया है। और RSS building India through सेवा जो आरएसएस के इतिहास, विचार, विचारधारा और नीतियों और राष्ट्र पर उनके प्रभाव की बात करती है। 2019 में हर आनंद प्रकाशन द्वारा लॉन्च करी गई थी और चीनी अनुवाद जैक बो ने किया है।
मास्को में मार्क्स 2021 एयर शो की बात करें तो भारतीय वायुसेना आईएएफ सारंग हेलीकॉप्टर प्रदर्शन टीम ने 19 जुलाई 2021 को मास्को में मार्क्स 2021 एयर शो में प्रदर्शन किया है। और IAF aerobatic team Sarang Peacock रूस में 20 से 25 जुलाई तक आयोजित होने वाले मार्क्स 2021 अंतर्राष्ट्रीय वायु प्रदर्शन में भाग लेगी। और द्विवार्षिक अंतर्राष्ट्रीय आयोजन का पिछला संस्करण 2019 में आयोजित किया गया था। बात करते हैं 50 मिलियन कोरोना मामलों को पार करने वाला पहला क्षेत्र है यूरोप। 19 जुलाई 2021 को 50 मिलियन कोरोना वायरस मामलों को पार करने वाला दुनिया का पहला क्षेत्र बन गया है। और यूरोप है वो दुनिया भर में सबसे बुरी तरह प्रभावित क्षेत्रों में से एक है और इसने वैश्विक मामलों में 27 प्रतिशत और वैश्विक मौतों में इकतीस प्रतिशत के आंकड़े दर्ज किए हैं। यूरोप को 25 मिलियन से 50 मिलियन मामलों तक पहुंचने में एक सौ चौरानवे दिन लगे, जबकि पहले 25 मिलियन मामले 350 दिनों में सामने आ गए थे। बात करते हैं भारतीय नौसेना के जहाज और फ्रांसीसी नौसेना के बीच अभ्यास हुआ है। भारतीय युद्धपोत आईएनएस तबर 15 से 16 जुलाई 2021 को बिस्के की खाड़ी में फ्रांसीसी ब्रिगेड एफएनएस एक्विटाइन और फ्रांसीसी नौसेना के चार राफेल लड़ाकू विमानों के साथ दो दिवसीय अभ्यास का हिस्सा था। साथ ही जहाज़ों द्वारा पनडुब्बी रोधी और वायु रक्षा अभ्यास, समुद्र में पुनः पूर्ति और फायरिंग सहित कई तरह के ऑपरेशन किए गए। और यह अभ्यास जो है वो इंटर ऑपरेबिलिटी ऑपरेबिलिटी बढ़ाने में पारस्परिक रूप से फायदेमंद था। बात करते हैं परतगाली मठ के प्रमुख स्वामी स्वामी जी की, तो उनका निधन हो चुका है। श्री ककर्ण, ठीक है, गोकर्ण परतगाली जीवोत्तम मठ परतागली के श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ श्रीपद वदर स्वामी जी का उन्नीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को निधन हो गया। और जो परतगली जीवोत्तम मठ द्वैत कम का पहला गौड़ सारस्वत मठ है, जो तेरहवीं शताब्दी ईस्वी में माधवाचार्य द्वारा स्थापित किया एक प्रणाली है। स्वामी जी मठ के तेईसवें पादरी थे, जिसकी स्थापना चौदह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई थी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि जो 20 जुलाई की करंट हम आपके लिए लेकर आए थे आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट मैसेज हुई होगी और इम्पोर्टेंट है। तो जल्दी जल्दी आप करंट वीडियो को आप शेयर कर दीजिए, लाइक भी कर दीजिए। और आप ही का चैनल है K O S Kiran online study, इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और शायद में राइट कॉर्नर में आपको बेल आइकन दिखेगा, उसे भी आप प्रेस कर दीजिए, दिखेगा तो उसे प्रेस कर दीजिए, इसे और नोटिफिकेशन पर रख दीजिए। आज का दिन आपका शुभ बीते, इन्हीं शुभकामनाएं। धन्यवाद दोस्तों।